नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. आप कहें तो संविधान दिवस, आप कहें तो मुंबई हमलों की बरसी, और आप कहें तो किसान आंदोलन की सालगिरह। लेकिन इन तीनों ही मौकों के बीच में अगर कुछ फंसा हुआ है तो फंसा हुआ है हमारा लोकतंत्र, अगर कुछ फंसा हुआ है तो फंसा हुआ है हमारे आदमी होने का अर्थ, और अगर कुछ फंसा हुआ है तो फंसी हुई है हमारी जिजीविषा कि ये मुल्क आइडिया ऑफ इंडिया, भारत का विचार बचेगा या नहीं। गांधीवाद के रास्ते पर बढ़ा हुआ आंदोलन आज एक साल पूरा कर रहा है और इस मौके पर हम पीछे मुड़कर देखना चाहते हैं कि जहां से ये आंदोलन चला था उस मकाम तक पहुंचा या नहीं, रास्ते में भटका तो नहीं, और जहां तक उसे पहुंचना था उससे आगे की मंजिल नजर आती है या नहीं। और अगर हम पूछना चाहें कि ये सवाल हम किन लोगों से पूछ सकते हैं तो आप कह सकते हैं कि बच्चे मन के सच्चे। तो हमारे साथ दो बच्चे हैं जो किसान आंदोलन में पहुंचे हैं। गाजीपुर बॉर्डर पर मैं मौजूद हूं और इस एक साल पूरा होने के मौके पर ये दो बच्चे आए हैं। मैंने इनसे सबसे पहला सवाल ये पूछा कि आपके घर वाले आपको जबरदस्ती तो नहीं ले आए हैं, कहीं ये दिखाने के लिए तो नहीं ले आए कि आपके पापा लोकतंत्र को बहुत प्यार करते हैं, संविधान को बहुत प्यार करते हैं और इसलिए आपको जबरदस्ती खींच लाए। तो पहले आप अपना नाम बताइए।
अर्नव तोमर।
अर्नब तोमर। और आपका?
आर्यन तोमर।
आर्यन तोमर। तो आर्यन, आपकी उम्र कितनी है?
सेवन।
सात साल के हैं। और आप?
नौ साल।
अच्छा, आप आर्यन हैं और आप अर्नब तोमर हैं। अर्नब जैसे ही नाम सुनाई देता है आपको कुछ और ख्याल आता होगा, लेकिन ये अर्नब है, आप इन्हीं को याद रखिएगा क्योंकि आने वाले दिनों में जो हिंदुस्तान बनेगा उसमें ऐसे अर्नब और ऐसे आर्यन की बड़ी भूमिका होने वाली है। तो अर्नब, आप ये बताइए कि आपको पापा जबरदस्ती तो नहीं ले आए हैं?
नहीं पापा जबरदस्ती नहीं लाए।
नहीं लाए हैं?
नहीं लाए।
ये कह रहा था जबरदस्ती लाए हैं।
नहीं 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 नहीं।
नहीं लाए हैं? अच्छा, क्या करने आए हो?
हम अ, किसानों का एक साल पूरा हो गया है, उसे मनाने आए हैं।
हाँ, उसे मनाने आए हैं।
चल।
अच्छा, आपको प-, किसान यहाँ कितने समय से बैठे हैं?
हाँ, किसान एक साल से बैठे हैं।
हाँ, अच्छा, एक साल से बैठे हैं। तो आप क्यों आए हो? आपको क्या लेना देना किसानों से?
हम एमएसपी पे गारंटी कानून बनाने के लिए, बिजली संशोधन बिल 2020 को वापस कराने के लिए, पराली जला जलाने पर किसानों पे जो दर्जनों मुकदमे हुए हैं उन्हें वापस कराने के लिए आए।
हम्म, हम्म, मुकदमे हुए हैं वो वापस कराने के लिए। हाँ,
हम पूरे वर्ष से कार्यक्रम देख रहे हैं।
अच्छा, ये बताओ कि फिर दोबारा आओगे? आप जब यहाँ आ रहे थे तो आप, आपको पापा ने कहा चलने के लिए, आप अपने आप आए, यहाँ आकर आपने क्या देखा?
यहाँ यहाँ आते हाँ हमने यहाँ किसान न देखे और और किसानों ते बड़े नेता देखे जैसे राकेश टिकैत
जोर जोर से बोलो बेटे।
हम्म।
और गुरनाम सिंह चढूनी, योगेंद्र यादव।
अच्छा, आप भी एक आध नाम जोड़ना चाहते हो?
गुरनाम सिंह चढूनी, राकेश टिकैत और।
हाँ, कोई बात नहीं। ये किसान आंदोलन की एक कामयाबी तो आप गिन सकते हैं कि छोटे-छोटे बच्चे मुख्य धारा के नेताओं से अलग किसान नेताओं के नाम जानने लगे हैं। कम से कम उनको ये पता चलने लगा है कि किसानों की भी अपनी एक राजनीति है, किसानी की भी अपनी राजनीति है और उस राजनीति में बच्चों को शरीक होना चाहिए। ये बच्चों के दादा, इनसे पूछ, आपका नाम क्या है सर?
राम कुमार तोमर सर।
राम कुमार तोमर। तो आप, आपने इन बच्चों को बहुत अच्छे से सिखाया पढ़ाया है।
सर एजुकेट किया है वो तो लगातार हमें खोल देते हैं खोल के कि सर Navin kumar जी का कार्यक्रम देखिए, न्यूज़ 24 या उनका रवीश कुमार सर का देखिए, ये दूसरे को चैनल जो हैं गड़बड़ बता रहे हैं और कोई भी जो यथार्थ न्यूज़ है उसको प्रेजेंट नहीं कर रहे हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म।
तो ये नियमित रूप से ये तो हमें और बातें बताते रहते सर।
अच्छा।
आज हमें ज़बरदस्ती खींच के लाए हैं सर, एक साल हो गया, आप भी चलिए और हमें भी दिखाइए।
हाँ। अच्छा।
तो हम इस आंदोलन के साथ हैं पूरी तरह से।
हाँ।
और जो ये नियम, मैं वाइस प्रिंसिपल से रिटायर हूँ दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन में, दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन से जी, as H O S, H O S रहा हूँ पिछले 10 साल और D D A flat stop Loni road पर।
आप काम क्या करते हैं? अच्छा। ओके। तो अब अच्छा। हाँ।
हाँ जी जी
ओके। तो तोमर साहब, मतलब आप दो बच्चों के साथ हैं, जाहिर सी बात है आप पारिवारिक तौर पर किसान आंदोलन का समर्थन कर रहे हैं, लेकिन अब आखिरी सवाल इन बच्चों की तरफ से आपसे पूछ ले कि अब आगे का रास्ता क्या?
जी सर।
मतलब अब तो कानून भी वापस होने जा रहा है, पार्लियामेंट का सेशन शुरू होने वाला है, तो अब तो खत्म हो ही चुका है ना एक तरीके से किसान आंदोलन।
नहीं सर, जो बेसिक जो रिक्वायरमेंट थी किसानों की वो तो पूरी नहीं हुई है।
हम्म।
सब एमएसपी, ये डे वन से यही कार्य रहा है कि एमएसपी पर कानून बनना चाहिए, लेकिन ये तो उनका दिया हुआ था, वो उन्होंने वापस ले लिया। इसमें तो कुछ नहीं, इसमें तो हमारे 700 किसान केवल शहीद हुए हैं, इसमें कोई लेन देन तो हुआ नहीं और हमारे वो मुकदमे लग गए हैं किसानों पर बहुत सारे, तो इसमें फ़ायदा क्या हुआ?
हम्म।
अभी तक तो ये केवल मोदी जी का करा हुआ या इस बीजेपी का करा हुआ कार्यक्रम था, सारे लोग परेशान हैं, अब तक मिला क्या है सर? तो जो चीज़ लेने आए थे वो तो कुछ भी ना मिली।
हम्म। तो कुल मिलाकर एक लंबी लड़ाई है और आज जो है उसका पड़ाव है, एक रास्ता है, ये रास्ता लंबा चलेगा और देखते हैं कि इस आंदोलन का जो मकाम तय हुआ था 26 नवंबर 2020 को, वो मकाम मिलता है या नहीं, और मकाम मिलता है तो किस तारीख पर पहुंचकर। Article19 India पर इस वक्त के लिए इतना ही। नमस्कार।